आज यहां आकर मुझे बहुत खुशी हो रही है कदम जी की याद में हम यहां आए हैं उन्होंने अपनी पूरी जिन्दगी कॉंग्रेस पार्टी को महराष्ट्रा को देश को दी विकास का काम किया शिक्षा का काम किया और कॉंग्रेस पार्टी के साथ पूरे दिल से पूरी जिन्दगी भर वो खड़े रहे जब इन्रा गांदी जी चुनावहारी थी तब भी कदम जी उनके साथ थे दो बजे रात को दो बजे रात को उनकी मीटिंग और्गनाईज की थी तो आज हम उनकी याद करते हैं महराष्टा प्रोग्रेसिव स्टेट है अलग-अलग लोगों ने यहाँ पर प्रोग्रेसिव काम किया जन्ता को एक साथ लेकर इंस्पायर किया और वो लोग महराष्टा को रास्ता दिखाते हैं बहुत लंबी लिस्ट है श्रिवाजी महराज जी शाहू महराज जी फूले जी अमबेटकर जी इन सब ने महराष्टा को नहीं मगर पूरे देश को जीने का तरीका प्रगती और इंस्पिरेशन दिया और मैंने खारगे जी से आज कहा कॉंग्रेश प्रेसिडेंट है तो अंदर की बात आपको बताता हूँ हम जैसे ही लैंड किये तो मैंने खारगे जी से कहा कि खारगे जी मैंने एक बात नोटिस किये तो उन्होंने का क्या मैंने का मैं आपके साथ करना तक जाता हूँ तो आप बहुत खुश हो जाते हो जैसे ही आप जहाज से उतरते हो चेहरे पे मुश्कान होती है मगर मैंने एक और बात देखी है जब आप महराश्ट्रा आते हो तब भी आप बड़े खुश होते हो आपके चेहरे पे मुश्कान होती है तो एक सेकंड में उन्होंने जवाब दिया राहुल महराश्ट्रा में कॉंग्रेस पार्टी की विचारदारा बहुत गहरी गुसी हुई है इसलिए जब मैं यहाँ आता हूँ जब मैं यहाँ आता हूँ मुझे खुशी होती है यहाँ पे विचारदारा कॉंग्रेस की है अमबेटकर जी की है शुवाजी महराज फूले फूले जी की है और इसलिए मुझे यहां आकर उतनी ही खुशी होती है जितनी मुझे करनाटक में जाकर होती है और यही मेरी फिलिंग है जब भी मैं महराश्था आता हूं मुझे लगता है कि यह जो प्रदेश है हमारी विचारधारा का गड़ है फाउंडेशन है और आप लोगों के डियने में डियने में हमारी विचारधारा है और लड़ाई विचारधारा की है जो आप हिंदुस्तान में देख रहे है यह सिरफ पॉलिटिक्स नहीं है पहले पॉलिटिक्स चलती थी राजनेती चलती थी आज हिंदुस्तान में आइडियोलोजिकल लड़ाई चल रही है विचारधारा का युद्ध चल रहा है और एक तरफ कॉंग्रेस पार्टी और ये सब महापुर्श और दूसरी तरफ बीजेपी हम सोशल प्रोग्रेस चाहते हैं हम सब को जोड़ कर एक साथ आगे ले जाना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि चुने हुए लोगों को हिंदुस्तान का पूरा का पूरा फाइदा मिले दलित दलित रहे पिछड़े लोग पिछड़े रहे आधिवासी आधिवासी रहे और जो जात का धाँचा है वो वैसा का वैसा रहे ये हम दोनों के बीच में लडाई और ये आपको पूरे देश में दिखेगी वो नफरत फिलाते हैं हिंसा फिलाते हैं एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाते हैं एक जात को दूसरे जात से लड़ाते हैं एक भाषा को दूसरी भाषा से लड़ाते है मनिपुर देखिए पहली बार हिंदुस्तान के हिस्ट्री में सिविल वार जैसा महौल बना हुआ है मगर आज तक देड़ साल हो गया आज तक हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री मनिपूर नहीं गए जाई नहीं सकते क्योंकि वहाँ पे बीजेपी के लोगों ने आग लगाई तो ये लड़ाई चल रही है भारत जोड़ो यात्रा में कन्या कुमारी से हम कश्मीर चले लोग कहते हैं कि राहुल गांदी कन्या कुमारी से कश्मीर चला नहीं मैं अकेला नहीं चला था लाखों लोग हमारे साथ कन्या कुमारी से कश्मीर चले थे महराष्टरा में केरल तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, मध्यप्रदेश, हर प्रदेश के लोग चले थे और एक लक्ष था जो एक लाइन में हमने कह दिया नफरत के बाजार में मोहबत की दुकान खुलनी हमें नफरत की राजनेती नहीं चाहिए नफरत का हिंदुस्तान नहीं चाहिए हमें मोहबत की राजनेती चाहिए मोहबत का हिंदुस्तान चाहिए हम भाईचारा देखना चाहते हैं हम एक दूसरे की इज़त करना चाहते है यह फरक है आप देखिए देश के कोने कोने में ये लोग नफरत फैलाते हैं और ये नई चीज नहीं है ये सदियों से कर रहे है और ये विचारधारा की लड़ाई भी पुरानी है आज ये लड़ाई कॉंग्रेस पार्टी और बीजेपी के बीच में है इससे पहले यही लड़ाई फूले जी ने लड़ी यही लड़ाई शिवाजी महराज ने लड़ी विचारधारा उनकी और हमारी मिलती है उनकी विचारधारा में और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा में कोई फरक नहीं चाहिए वो हम बेटकर जी हो शाहुजी महराज हो फूले जी हो अगर आप उनको पढ़ें उनके आइडियाज को देखें समझें तो आपको पता लगेगा कि फूले जी के आइडियाज अमबेटकर जी के आइडियाज शिवा जी महराज के आइडियाज हमारे कॉंस्टिट्यूशन में आज है और चुनाओं में हमने साफ कह दिया कि लड़ाई विचारधारा की है बीजेपी के लोग हिंदुस्तान के सम्विधान को खतम करना चाहते हैं सीधी सी बात आप देख लीजिए जहां भी अपने लोग डाल सकते हैं वहाँ यह अपने लोग डाल देते हैं चाहे वो एलेक्शन कमिशन हो चाहे वो शिक्षा के इंस्टिटूशन हो लीगल सिस्टम हो ब्यूरोक्रिसी हो यह मेरिट नहीं देखते हैं आज हिंदुस्तान में इनके आँखों में एक ही तरीका का मेरिट है अगर आप RSS के हो तो मेरिट है अगर RSS के नहीं हो तो आपके लिए इन संस्ताओं में कोई जगा नहीं है और हर रोज ये Constitution पर आक्रमन करते रहते हैं कोई ना कोई नया तरीका ये निकालते रहते हैं हमने जाती जंगरना की बात की हमने कहा कि देखिए देश में पता लगाना है कि किसकी कितनी अबादी है और किसका कितना हक बनता है मैंने कुछ गलत बोला सही बोला न कि ये पता लगाना है अलग-अलग वर्ग के लोग है ये कितने हैं इनकी अबादी कितनी है और इनका हक क्या है और कौन सी संस्ताओं में इनके लोग है एक प्रकार से हम स्नापशॉट लेना चाहते हैं कि हिंदुस्तान में आज क्या हाला थे बीजेपी के लोग एक दम कहते हैं नहीं हमने डबाव डाला नियाई यात्रा की और पहले ये सारे के सारे लोग कहते थे कि जाती जनगरना के हम खिलाफ हैं आरेसेस के लोग कहते थे बीजेपी के लोग कहते थे इनके नेताओं के बियान हर रोज आते थे कि जाती जनगरना नहीं होना चाहिए हमने दबाव डाला और कुछ दिन पहले कन्फ्यूजन में आरेसेस कहती है कि हां जाती जनगरना जरूरी है अगर आप आज कहरे हों कि जाती जनगरना जरूरी है तो पिछले 6 महीने में आप क्या कह रहे थी मैं आपको बता रहा हूँ पार्लिमंट में हमने कहा है पार्लिमंट के फ्लॉर में लोकसभा में मैंने कहा है कुछ भी हो जाए जाती जनगरना करवाएगी कॉंग्रेस पार्टी करवाएगी हमारा घटबंदन करवाएगा क्योंकि हम जानना चाहते हैं हम देश की सच्चा ही समझना चाहते हैं इस देश के धन का फाइदा किसको हो रहा है कौन से वर्थ को हो रहा है किसको नहीं हो रहा है यह हम जानना चाहते हैं और यह हम काम करवा के दिखाएंगे भाई और बेहनों आज हमने कदम जी की मूर्ति का उद्गाटन किया और जब मैं वहाँ था मैं सोच रहा था कि कदम जी ने साथ साल आपके साथ काम किया ट्रांस्पेरंसी के साथ महबत के साथ उन्होंने काम किया इमानदारी के साथ उन्होंने काम किया 60 साल में उन्होंने आप से कभी माफी नहीं माँगी क्यों नहीं माँगी क्योंकि जरूरत नहीं पड़ी यह सचा ही है माफी जो ही मांगता है जो गल्थ काम करता है जिसने गल्थी ही नहीं की उसको माफी किस चीज़ की मांगनी है यहां कुछी दिन पहले शिवा जी महराज की मूर्ती बनाई गए और मैंने अगबार में पढ़ा कि प्रधान मंत्री ने कहा मैं शिवा जी महराज से माफी मांगता हूँ अब मैं यह समझना चाहता हूँ प्रधान मंत्री जी ने किस कारण माफी मांगी अलग-अलग कारण हो सकते है पहला कारण हो सकता है कि यह जो मूर्ती थी इसका कॉंट्रैक्ट आरेसस के एक व्यक्ति को दी गई पहला कारण यह हो सकता है शायद प्रधान मंत्री जी कह रहे हैं कि नहीं मैंने गल्ती की मैंने गलती की मुझे ये contract RSS के व्यक्ति को नहीं देनी थी ये मुझे contract merit पे देना था शायद वो गलती हो सकती है दूसरी गलती हो सकती है कि मूर्ती के बंडे में भरष्टाचार हुआ चोरी हुई शायद प्रधान मंत्री इसके लिए माफी मांग रहे है कि मैंने जिसको contract दिलवाया उसने भरष्टाचार किया महराश्टा के लोगों से चोरी की ये कारण हो सकता है तीसरा कारण हो सकता है कि आपने शिवाजी महराज की मूर्ती बनाई उनकी याद में आपने मूर्ती बनाई और आपने इतना भी ध्यान नहीं दिया कि वो मूर्ती खड़ी रहे मैं आपको गैरंटी देता हूँ कदम जी की जो मूर्ती बनी है न आप यहाँ पचास साट सतर साल बाद आजाईए यहाँ आपको दिखेगी और शायद सबसे बड़े महापुर्श शिवा जी महराज जी की मूर्ती बनती है और कुछी दिनों में बरस्टचार के कारण गलत वियक्ति को कॉंट्राक देने के कारण वो मूर्ती गिर जाती है शिवा जी महराज का अपमान किया है और प्रधान मंत्री को सिरफ शिवा जी महराज से माफी नहीं मांगनी चाहिए अगर माफी मांग रहे है तो महराश्ट्रा के हर वियक्ति से माफी मांगनी चाहिए और प्रधान मंत्री जी को ये भी समझाना चाहिए कि आप सिर्फ दो लोगों की सरकार क्यों चलाते हो जहां भी हम देखते हैं बड़े से बड़े कॉंट्रैक्ट अदानी और अम्बानी जी को मिलते हैं मैंने पार्लिमंट में भाशन दिया पार्लिमंट में किसी का नाम लिया जा सकता है मगर पहली बार मुझे कहा गया कि पार्लिमंट हाउस में अपने भाशन में मैं अदानी और अम्बानी का नाम नहीं ले सकता हूँ तो फिर मैंने कहा ठीक है भ Doncs आप चाहते हों कि मैं ना लूँ मुझे कुछ ना कुछ तो कहना पड़ेगा अगर अम्बानी अदानी नहीं चाहते हैं तो मैं कुछ और कह देता हूँ तो मैंने उनका निया नाम बनाया है A1 और A2 पूरा का पूरा काम A1 और A2 का हो रहा है प्रधान मंत्री जी ने इसके लिए माफी किसी से नहीं मांगी काले कानून आए किसानों से उनका हक छीनने वाले कानून साथ सो किसान शहीद हुए हमने पार्लिमेंट में कहा कि दो मिनट इनके लिए मौन रखा जाए हमें कहा जाता है नहीं ये शहीद नहीं है दो लोगों को फाइदा पहुँचाने के लिए हिंदुस्तान के सारे के सारे स्मॉल और मीडियूम बिजनसेस को खतम कर दिया जो लोग इस देश को रोजगार देते हैं उनको नोट बंदी से गलत जी एसटी से आपने खतम कर दिया और अब पतियों का रास्ता खुलने के लिए उनसे भी आप माफी मांगिए नोट बंदी की माफी मांगिए गलत जी एसटी की माफी मांगिए और नतीजा क्या है कि आज अगर युवा रोजगार चाहता है सिर्फ महराष्टा में नहीं पूरे देश में कहीं भी अगर रोजगार चाहता है उसे रोजगार नहीं मिल सकता क्यों? क्योंकि जो कमपनियां उसे रोजगार देती थी जो छोटी company थी middle size company थी वो सब बंद हो गई, खतम हो गई भाईयों और बहनों अंबानी और अदानी इस देश को रोजगार नहीं दे सकते हैं रोजगार कौन दे सकता है रोजगार छोटे business वाले दे सकते है रोजगार medium size business वाले दे सकते हैं चोटी factory चलाते है, middle size factory चलाते है जो चीज़े बनाते हैं, ये लोग दे सकते हैं आज हिंदुस्तान में नया model है चाइना का माल आता है वो ही 10-12 अरपती उस माल को बेचते हैं आप mobile phone के पीछे देख लीजिए, made in China shirt के पीछे देख लीजिए, made in Bangladesh जूते के नीचे देखिए, made in Vietnam, made in महराष्ट्रा, made in India आपको कहीं नहीं दिख सकता और ये सारा का सारा माल, ये अरपती बेचते हैं नुकसान किसका होता है? हिंदुस्तान के युवाओं का होता है हिंदुस्तान के जो छोटे business हैं, middle size business हैं जो चाइना का मुकाबला कर सकते हैं, उनका होता है, फाइदा किसका होता है? नरेंद्र मोदी जी के marketing होती है अदानी और अंबानी जी का फाइदा होता है और दो हिंदुस्तान बन रहे हैं एक अरपतियों का, उसमें 20-25 लोग हैं और दूसरा मजदूरों का, किसानों का, बेरोज़गार युवाओं का बाई और बेनों 16.000.000.000 रुपए 16.000.000.000 रुपए नरेंद्र मोदी जी ने इन 20-25 लोगों का करज़ा माफ किया है किसानों का आज तक करज़ा माफ नहीं किया है हमने 70.000.000 करों रुपए किया था जब हमारी सरकार थी आप सोचो 70,000 करोड रुपए से हिंदुस्तान के सारे के सारे किसानों का कर्जा माफ किया था इन्होंने 16,000,000 करोड रुपए 22,25 लोगों गुदिया है ये हमारी लडाई है हम चाहते हैं कि एक हिंदुस्तान हो अगर बैंक के दर्वाजे अरब पतियों के लिए खुले हैं तो बैंक के दर्वाजे किसानों के लिए मजदूरों के लिए युवाओं के लिए खुले होने चाहिए अगर उनका 16,000,000 करोड रुपए माफ हो रहा है तो फिर गरीबों का भी 16,000,000 करोड रुपए माफ होना चाहिए और अगर गरीबों का 16 लाग करोड रुपे माफ नहीं हो रहा है तो पिर उनका नहीं होना चाहिए हम सिर्व नियाए की बात कर रहे है और यही लड़ाई महराश्टरा में है आप यहां का इंफ्रस्ट्रक्चर दिखिए यहां बेरोजगारी देखिए बेरोजगारी देखिए हर एरिया में आपको बरश्टरा चार दिखेगा जहां भी आप देखोगे सलक बनती है बरश्टरा चार सरकारी बरश्टरा चार से बनी है सरकारी चोरी करके बनी है सरकारी MLS को पैसा बन के देके बनी है यह BJP की सरकार नहीं है ये आपकी सरकार्ती इसको तोड़ कर चोरी करके ले गएं ये लोग तो जहां भी आप देखोगे आपको भ्रष्टाचार मिलेगा बाहर के लोग यहां आकर आपके कॉंट्राइक ले जाते हैं दूसरे स्टेट के लिए लोग यहां आकर, आप से कॉन्ट्राइक झीव जाते हैं, ये हम बदलना चाहते हैं, और मैं जानता हूं, कि आप सब कॉंग्रेस पार्ट के कार्य करता, महँपत के दुकान वाले कार्य करता, बबर्षे मैं जानता हूं, कि यहां पे आप की सरकार लाने जा रहे हो अपना खून पसीना दे कर महराष्ट्रा की जंता की सरकार किसानों की सरकार बेरोजगार युवाओं की मजदूरों की सरकार हर वर्ग की सरकार आप लाने जा रहे हो जहां भी आपको मेरी ज़रुवत होगी मैं आ जाओंगा आपको सिर्फ ओर्डर देना है कि राउल आपको यहां आना है मैं हाजिर हो जाओंगा अंत में मैं आप सब को दिल से धन्यवाद देता हूं कि आप यहां आए इतने प्यार से आपने मेरी बात सुनी धन्यवाद नमस्कार, जैहिन